Hello friends, welcome to my channel Nirmala fashion world. Friends, स्वागत है आप सबका मेरे इस चैनल में। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, आज बहुत ही प्यारा, बहुत ही यूज़फुल वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ, जो कि princess cut ब्लाउज़ का है और साथ ही मैं इसमें आपको टू टक्स ब्लाउज़ कट भी बताऊँगी। मतलब एक ही ब्लाउज़ में आप दोनों तरह के ब्लाउज़ यानी टू टक्स ब्लाउज़ भी और princess cut cut ब्लाउज़ भी सीख सकते हैं। और ये princess cut ब्लाउज़ होगा बहुत ख़ास, क्योंकि हम इसमें जो बीच में कट लगा होता है वो नहीं लगाएंगे, बिना कट लगाए हम इस princess cut ब्लाउज़ को बनाएंगे। तो देखिए, ये अस्तर का कपड़ा है और ये मेरा मेन फैब्रिक है जिस पर मुझे ब्लाउज़ बनाना है। तो आपने अभी तक देखा होगा कि princess cut ब्लाउज़ जो बनते हैं वो बीच में से कट कर कर ही बनाए जाते हैं, लेकिन ये एक अनोखा मैं आपको आइडिया बता रही हूँ जिसमें आपको बीच में से कट करने की ज़रूरत नहीं है, जिससे आपको ज़्यादा तामझाम भी नहीं करना पड़ेगा। तो बहुत ही प्यारा हमारे ये ब्लाउज़ बनकर तैयार होगा और बिल्कुल फिटिंग का ही बनेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो देखिए, अस्तर को मैंने फोल्ड करके रख लिया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल Nirmala fashion world को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही प्यारे प्यारे वीडियो पाने के लिए। अगर आपके कोई कमेंट्स हैं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो देखिए, ये जो अस्तर मैंने फोल्ड करके रख लिया है और इसे मैंने मार्जिन और मेरे फिटिंग के अनुसार ही मोड़ लिया है, तो आप ऐसा करके रख लीजिए। उसके बाद देखिए, हमें लेनी है हमारे तैयार ब्लाउज़ की लंबाई। तो मैंने आपको हमेशा बताया है कि लंबाई आपको हमेशा बैक से ही लेनी है, क्योंकि बैक से ब्लाउज़ की लंबाई एकदम परफेक्ट आती है। तो जहां हमारा शोल्डर का जॉइंट है वहां से हमें नीचे कमर तक देखिए इंच टेप को रख लिया है और तैयार इसकी लंबाई साढ़े चौदह आई है और इसमें हम एक इंच प्लस कर देंगे जो हमारा ऊपर और नीचे के मार्जिन में ऐड हो जाएगा। तो लंबाई हम लेंगे साढ़े पंद्रह। इसके बाद देखिए, चेस्ट को मैंने नाप लिया है और इसका चेस्ट आ रहा है तकरीबन अठारह इंच। तो अठारह में हम थोड़ा सा लूजिंग देंगे हाफ इंच की, क्योंकि जो पफ लगाएंगे उससे थोड़ा सा ढीला रहे ये। इसके बाद देखिए, कमर इसकी आ रही है चौदह इंच। तो सारे मेजरमेंट जो होते हैं वो मैंने ले लिए हैं। उसके बाद कपड़ा फोल्ड करके रख लिया है और यहाँ देखिए पंद्रह इंच पे मैंने दोनों तरफ से निशान लगाकर सीधी लाइन खींच ली है। इसके बाद देखिए, गला हमें लेना है क्योंकि हम इसमें बना रहे हैं बोट नेक। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन चार इंच चौड़ाई का गला ले लिया है, चार इंच पे निशान लगा लिया है। उसके बाद देखिए, शोल्डर मैं इसमें ले रही हूँ थर्टी फोर साइज़ का, ये चेस्ट साइज़ का ब्लाउज़ है, तो मैं इसमें तकरीबन साढ़े सात इंच के शोल्डर ले रही हूँ, जिससे जो ये जो है खिंचे ना। और देखिए, नीचे से भी यहाँ पर मैंने जो है सात इंच पे ही मेरे शोल्डर नीचे किए हैं। इसके बाद देखिए, सबसे पहले मैं लगा रही हूँ गले का निशान। तो गला इनका जो है काफ़ी डीप है, तकरीबन बारह इंच का। तो ये मैंने बारह इंच पे जो है एक चौकोर बॉक्स बना लिया है इस तरीके से, जिस पर मैं गले की डिज़ाइन दूंगी। तो आप इसमें सीख सकते हैं कि बिना जो बकरम के हम गला कैसे बना सकते हैं। इसके बाद सात इंच ही मैंने लंबाई चौड़ाई जो है शोल्डर की ले ली है।
और उसके बाद एक बॉक्स बना लिया है। ऊपर से यहाँ मैंने तकरीबन थोड़ा सा हाफ इंच से थोड़ा कम नीचे डाउन कर दिया है शोल्डर। उसके बाद यहाँ पाँच इंच पे मैंने एक और निशान लगाया है क्योंकि मैं यहाँ दूंगी मेरे गले की डिज़ाइन। तो देखिए पाँच इंच पे मैंने एक और बॉक्स बना लिया है और इसमें मैं थोड़ा सा जो है बोट नेक का शेप दूंगी हाफ में और हाफ में इसको ड्रॉप शेप में बना दूंगी। आपका जैसा मन चाहे आप बॉक्स बनाने के बाद ही उसके अंदर अपने गले की शेप दीजिए, जिससे आपका जो है गले का डिज़ाइन एकदम परफेक्ट बनेगा, इधर उधर नहीं भागेगा। तो इनको जो है थोड़ा ब्रॉड भी चाहिए, थोड़ा डीप भी चाहिए। तो इस तरीके से देखिए चार बाई चार का चार इंच चौड़ाई और बारह इंच की मैंने इसमें जो है लंबाई लेकर इस बॉक्स के अंदर ही ये डिज़ाइन बना ली है। आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने जो है टक्स का निशान लगाया है तकरीबन पाँच इंच पे, पाँच इंच चौड़ाई और पाँच इंच लंबाई पे ही ये टक्स का निशान मैंने लगाया है और ये सीधा कर दूँगी। तो ये हमारा टक्स का हो गया। अब देखिए शोल्डर की गोलाई लेनी है हमें यहाँ पर। तो यहाँ कोने पे हम तकरीबन डेढ़ इंच पे रखेंगे हमारा इंची टेप और एक निशान लगा लेंगे तिरछे में और इसे गोलाई शेप दे देंगे इस तरीके से। तो ये हमारा जो है बैक का पार्ट एकदम तैयार है, रेडी है। इसके बाद देखिए साइड से मैंने हाफ इंच पे कमर को थोड़ा सा यहाँ पे तीरे वाला निशान लगा लिया है, जिससे जो कपड़ा है वो नीचे की तरफ ना खसके। ये हम हर ब्लाउज़ में करते हैं। तो ये हाफ इंच तकरीबन ऊपर हमने एक निशान लगा लिया है और हमारा बैक की जो ड्राफ्टिंग तैयार है, अब हम इसकी कर लेंगे फटाफट Cutting. तो आप इस तरीके से बैक पार्ट की Cutting कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट की मेरी हो गई है, बहुत अच्छी तरीके से Cutting पूरी हो गई है। मैंने गला भी है जो शेप में कट कर लिया है, कुछ इस तरीके का ये बना है। इसे बीच में से मैं कट कर दूंगी क्योंकि ये बैक से हुक लगेंगे इसमें। उसके बाद देखिए हमें करना है फ्रंट पार्ट की Cutting. तो ये ही हमारा मेन है फ्रंट पार्ट। तो बैक पार्ट को मैंने रख लिया है जो कपड़ा मोड़ा था उसी के ऊपर, और जो हमारा जितना भी शेप आया है बैक पार्ट का उसे हम जो कहते हैं उस पर ड्रॉ कर लेंगे। सिर्फ हमें इसमें जो लंबाई हाफ इंच ज़्यादा रखनी है आगे वाले पल्ले में, यानी फ्रंट पार्ट में हमें आधा इंच लंबा रखना। अब ये लंबा क्यों रखते हैं, क्योंकि हम इसमें जब पफ लगाते हैं तो कपड़ा जो है वो ऊपर को ना चढ़े, इसलिए हम इसमें आधे इंच की लंबाई देकर इसे थोड़ा सा लंबा कर लेंगे बैक पार्ट से। बाकी देखिए बैक पार्ट का जो शोल्डर है उसी शेप में हम इसके शोल्डर भी ड्रॉ कर लेंगे। अभी हमें अंदर वाले जो शोल्डर हैं उसकी गोलाई नहीं देनी है। इसके बाद देखिए आगे का मैं जो गला रख रही हूँ वो भी तकरीबन पीछे वाले जो गला रखा था चार इंच का उतनी ही शेप की चौड़ाई में रख रही हूँ और इसकी लंबाई भी मैं तकरीबन चार इंच पे ही रख रही हूँ। आपका जैसे इच्छा हो आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
तो देखिए अब मैंने शोल्डर की गहराई नहीं दी है, टक्स लगाने के बाद दूंगी। अब देखिए नीचे की तरफ हमें यहाँ से डॉट लगानी है, तो पाँच इंच पे मैंने निशान लगा के दोनों तरफ एक एक इंच का निशान लगा दिया है डॉट के लिए, और ऊपर की तरफ भी ये पाँच इंच पे निशान लगा दिया है। अब यहाँ से हम ऊपर से लेंगे, हमारा जो टक्स का पॉइंट रहता है ये दस इंच है, तो दस इंच पे मैंने निशान लगा दिया। यहाँ पर हम जो है हमारा कप जो है अटैच करेंगे। अब कमर की तरफ से भी मैंने इसे देखिए हाफ इंच ऊपर कर दिया है, जैसा मैंने बैक पार्ट पे किया था। और बीच में से हमें इसमें कोई कमी नहीं करनी है, बीच में से हाफ इंच हमारा लंबा ही रहेगा, सिर्फ कमर की तरफ से कम किया है। अब इसके बाद ऊपर की तरफ से देखिए टक्स पॉइंट के बाद मैंने तेरह इंच पे एक निशान और लगाया है ये, और इसे मैं लंबा कर लूँगी क्योंकि यहाँ पे हम अपनी डॉट के लिए निशान लगाएंगे। देखिए तेरह इंच पे लगाया और उसे लंबा कर दिया है, और यहाँ पर ये मेरा टक्स पॉइंट है। अब यहाँ पर हम लेंगे पाँच इंच और यहाँ पर एक निशान लगाएंगे पाँच इंच पे, और उसके आजू बाजू एक एक इंच का और हम ये डॉट का निशान लगा लेंगे। तो एक इंच इस तरफ, एक इंच उस तरफ डॉट का निशान हो गया। अब हम ये जो हमने डॉट बनाई है इससे हम बिल्कुल सीधा एक लाइन खींच के हमारी जो लंबी हमारी डॉट बन रही है उसे यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे ऐसे इस तरीके से। इसके बाद देखिए ये जो तेरह इंच पे हमारे डॉट थे एक एक इंच के, उन्हें हम इस तरीके से तिरछा लगा लेंगे, तिरछा शेप दे देंगे। जैसे हम डॉट लगाते हैं नॉर्मल फोर टक्स ब्लाउज में, वैसा हमने डॉट का यहाँ दोनों तरफ निशान लगा लिए हैं। और नीचे की तरफ जो हमने एक एक इंच लिया था, अब हमें ये तिरछे शेप से बिल्कुल सीधा नीचे मिला देना है। ध्यान रखना है, देखिए ऊपर की तरफ बस हमने किया है तिरछा, नीचे की तरफ हम इसे बिल्कुल सीधा सीधा ड्रॉ कर रहे हैं। इस तरीके से आप ब्लाउज़ बनाइए, आपका ब्लाउज़ बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, एकदम फिटिंग वाला बनेगा और जो आपका कप है वो भी बहुत अच्छा आएगा। तो इसी को जब तिरछा थोड़ा सा गोलाई शेप कर देते हैं तो यही प्रिंसेस कट बन जाता है। इसके बाद देखिए ये हमने पाँच इंच पे जो निशान लगाया था, हम थोड़ी दूर ऊपर से साढ़े पाँच पे एक निशान और लगा देंगे और ये जो हमारा शोल्डर की गोलाई है इस तरफ से इस निशान को मिलाते हुए प्रिंसेस कट वाला शेप दे देंगे गोलाई में। तो यही हमारा प्रिंसेस कट कट बन जाता है। अब बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि प्रिंसेस कट में क्या ऐसा कुछ करना पड़ता है, बहुत डिफ़िकल्ट है। कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है फ्रेंड, बस ये दो जो टक्स हैं हमारी नीचे की और वो शोल्डर की, यही दो मेन होती हैं और ये आप अच्छे से लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से। तो चाहे तो आप बीच में से कट ना लगाएं, बस ये दो टक्स लगा लें तो आपका टू टक्स ब्लाउज़ बन जाएगा। और इसी शेप को अगर आप अच्छे से गोलाई में कर लेंगे, अच्छे सी शेप देकर और बीच में से कट कर देंगे तो ये आपका प्रिंसेस कट बन जाएगा। दोनों ही एक में आपके बन जाएंगे। तो मैं इसे बिल्कुल भी कट नहीं करूँगी। देखिए दो पार्ट बन गए, एक ये और ये। तो अगर बीच में से कट कर देंगे तो दोनों पार्ट हमारे अलग-अलग हो जाते हैं और हमें सिलाई भी अलग-अलग करनी पड़ती है, इसलिए मैं बीच में से इसे बिल्कुल भी कट नहीं करने वाली हूँ और इसी डॉट में सिलाई लगाकर मैं इसे प्रिंसेस कट बनाऊंगी, जो बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग का बनेगा और बहुत प्यारा बनेगा।
तो इस डॉट में जो देखिए निशान बने उसे हम कट नहीं करेंगे, बस इसे अच्छा सा गोलाई शेप दे देंगे प्रिंसेस कट वाला, और हाफ इंच का जो है बीच में से मार्जिन लेते हुए इसी पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे आगे के पल्ले की भी Cutting हो गई है और जैसा मैंने आपको बताया कि मैं इसे अच्छा सा शेप दे के इसी पर सिलाई लगाऊंगी, इसे बिल्कुल भी कट नहीं करूंगी। और मैंने जो है अभी शोल्डर की गोलाई तरफ से अन, अंदर का जो हमारा वो होता है पार्ट, मतलब अंदर की गोलाई, वो मैंने नहीं दी है, वो मैं डॉट लगाने के बाद ही दूंगी क्योंकि ये ऊपर नीचे हो जाएगी। तो देखिए गला भी मैंने कट कर लिया है। अब देखिए ये जो पार्ट है ना, इसको हमें थोड़ा सा और अच्छा शेप दे देना है गोलाई में, और इस तरीके से हमें इसे पकड़ना है बिल्कुल निशान मिलाते हुए, और ये डॉट हमें बिल्कुल इसी शेप में, गोलाई शेप में प्रिंसेस कट में लगा देनी है इस तरीके से। तो ये हमारा प्रिंसेस कट बन जाएगा और हमें इसमें कपड़ा भी कट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए इस तरीके से। तो आप इसका जो है Stiching वाला पार्ट ज़रूर देखिएगा नेक्स्ट, वो बहुत अच्छे से मैं आपको बताऊंगी कि इसमें टू टक्स भी बन जाएगा और हमारा प्रिंसेस कट भी बन जाएगा। तो ये बहुत अच्छा आइडिया है झटपट ब्लाउज़ बनाने का, एकदम फिटिंग का ब्लाउज़ बनाने का। इसके बाद देखिए मैं इसमें स्लीव्स की भी Cutting आपको बता देती हूँ जल्दी से। तो मैं इसमें थोड़ी लॉन्ग स्लीव्स बना रही हूँ। ऊपर से मैंने ले लिया है बारह इंच और नीचे से ये मैंने यहाँ पर जो है तिरछे में साढ़े तीन इंच पर नीचे डाउन कर दिया है और तिरछी लाइन करके, और इसमें देखिए ऊपर के शोल्डर की शेप दे दी है ऊपर वाली आस्तीन की, और हाफ इंच के अंतर से नीचे वाली जो हमारे अंदर के अंडर आर्म्स होते हैं वहाँ की भी दे दी है, और इसे कट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए मेरे कितनी झटपट ये प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की Cutting हो गई है और इसमें मैंने बीच में से कोई Cutting नहीं की है, सिर्फ डॉट का निशान लगाया है और उसी पर सिलाई करके हम जो है हमारा ब्लाउज़ बनाएंगे। तो आप इसका जो है Stiching का पार्ट ज़रूर देखिए, वो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा आपके लिए अगर आप अच्छे से सीखना चाहते हैं। और ये बिल्कुल नया तरीका है प्रिंसेस कट बनाने का, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।